सुभा की भागम भाग में हलका फुलका सेहत से भर पूर और बहुत ज़्यादा टेस्टी नाश्ता हम ऐसे बनाएंगे तो सबसे पहले तो हम कढ़ाई में एक से दो टेबल स्पून तेल को गरम करेंगे और फिर इसमें हम थोड़ इसी मूंगफली को फ्राई करेंगे यह मैंने वनफोर्ट कब मूंगफली ली है कच्छी मूंगफली है तो थोड़ा सा हम इनको पका लेंगे मूंगफली का यह सिस्टम है कि इसमें टेस्ट भी होता है और काफी जादा सेहत भी होती है नुट्रिशन वैल्यू इसकी काफी हाई होती है तो सुबह सुबह नाश्ते में अगर थोड़ से इस तरह से आप मूंगफली को शामिल करेंगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा आपके मूंग के स्वात के लिए भी और आपके सहत के लिए भी तो हमें बस इसे थोड़ा थोड़ा फ्राइ करना है और जैसे ही आपको लगे कि मूंगफली अपना कलर चेंज करने लगी है और इसका छिलका थोड़ा थोड़ा सा अलग होने लगे बस तब तक ही इसको फ्राइ करेंगे तो हमारी ये मुंफिली अच्छे से फ्राई हो गई है तो इसे तेल में से बाहर निकाल कर साइड में रख लेंगे अब इस पचे हुए तेल में हम डालेंगे एक टीस्पून राई मैं यहां पर बारिक वाली राई ले रही हूँ आप चाहे तो मोटी वाली जो राई आती है वो इस्तमाल कर सकते हैं इसके बाद इसमें डालेंगे हाप टीस्पून सौफ और फिर दो से तीन बारिक कटी हुई हरी मिर्च मैंने इसमें डाली है आप चाहें तो इसे कम या जादा भी कर सकते हैं इसके बाद इसमें मैं ये एक प्याज डाल रही हूँ चौप किया हुआ और बस इन सभी चीजों को हम थोड़ा सा पका लेंगे वेसे हमें इनको बहुत जादा नहीं पकाना है बस हलका सा पका लेंगे ताकि प्याज का एक जो कच्चापन होता है वो नहीं रहेगा और बस ये थोड़ा सा पक जाए तब तक ही इनको हम थोड़ा सा इस तरह से भून लेंगे तो ये देखिए प्याज की कुकिंग स्टार्ट हो गई है तो अब हम इसके अंदर कुछ और सबजिया भी डाल देंगे ताकि सभी चीजे साथ-साथ पक जाएगी तो इसमें मैं पहले डाल रही हूँ आलू तो ये एक आलू है जिसके मैंने छोटे-छोटे टुकडे कटके है ये मैं इसमें डाल रही हूँ इसके बाद इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ इसी गाजर तो ये लगभग एक गाजर है जिसे मैंने छील कर छोटे टुकडों में काटकर लिया है आपको जो भी सबजी पसंद हो अपनी पसंद की सबजी आप इसमें शामिल कर सकते हैं तो नहीं पसंद है उसको हटा सकते हैं मैं इसमें थोड़े से मटर के दाने भी डाल रही हूँ लगभग यह 1 4th cup है मैं यहाँ पर कच्चे मटर इस्तमाल कर रही हूँ तो अभी डाल रही हूँ अगर आप frozen मटर यूज़ करते हैं तो बाद में डाल सकते हैं और इसके बाद थोड़े सी मैंने यह फूल गोबी के florets लिये हैं तो यह छोड़े फूल गोबी के फूल यह भी हम इसमें डाल देंगे और बस सारे चीजों को मिला कर थोड़ा थोड़ा इनको भी पका लेंगे अब जो सबजिया है यह पूरे तरह से कच्छी है तो यह अच्छे से पक जाए उसके लिए इसमें हम डालेंगे एक टीस्पून नमक और नमक डालने के बाद यह सबजिया अपना पानी रिलिस करेगी और उसके बाद ये अच्छे से पक जाएगी तो बस मिला लेंगे नमक को सब्जियों के साथ और फिर इनको धकन से ठक कर धिम्याज पर पकाएंगे पीच पीच में आपको ये करना है कि धकन हटाकर इसमें दो से तीन बार आप चम्म चलाते रहें ताकि सब्जिया अच्छे से पकेगी और नीचे से ये जलेगी नहीं तो यहाँ पर बस इसको मिला लिया है और अब दोबारा से ठकन से ठक कर हम सब्जियों के सॉफ्ट हो जाने तक इनको पकाएंगे अब हम लेंगे पोहे तो मैं यहाँ पर ले रही हूँ दो कप पोहे आपको जितने पोहे बनाने हैं आप उतने पोहे ले सकते हैं मैं यहाँ पर पतले वाले पोहे का इस्तमाल कर रही हूँ तो सबसे पहले पोहे को हम पानी से वाश कर लेंगे क्योंकि पोहे काफी पतले हैं और ये soft होते हैं तो इसको आप बहते हुए पानी में हलके हाथों से दोए दाल और चाउल की तरह इसे धोने की गलती आप बिल्कुल ना करें तो मेरी ये छोटी सी बात आप हमेशा ध्यान में रखे पोहे को धोने की बाद हमें इसमें पानी बिल्कुल नहीं रखना है जितना भी पानी आपको दिखे वो आप अलग निकाल दीजे और अब मैंने पोहे को वश कर लिया है और अब इसमें हम डालेंगे ये एक निम्बू का रस ये लगभग एक टेबल स्पून फ्रेश लेमन जूस मैंने इसमें डाला है और अब इसमें मैं डालने वाली हूँ चीनी तो लगभग दो से तीन टेबल स्पून के करीब इसमें हम चीनी डालेंगे मैं थोड़े से खटे मिठे पोहे बना रही हूँ तो नीम्बू का रस और चीनी मैंने दोनों साथ साथ इसमें डाली है अगर आप चाहें तो नीम्बू स्किप कर सकते हैं चाहें तो चीनी स्किप कर सकते हैं लेकिन इस तरह से अगर आप पोहे बनाएंगे तो बहुत ही अच्छे पोहे बनेंगे तो बस अब पोहे में हम नीबु का रस और चीनी को दोनों को हलके हाथों से मिला लेंगे और फिर इसके बाद हम इनको पांच मिनिट के लिए ऐसे ही छोड़ दिंगे अब एक बार जब आपको लगे कि सबजियां सौफ्ट हने लगी है तब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे तो मैंने इसमें सबसे पहले डाली है लाल मिर्च तो मैंने 1.5 टे स्पून लाल मिर्च का पावडर डाला है और one for three spoon मैंने healthy powder डाली है इसके बाद इसमें मैं डाल रही हूँ ये half teaspoon चाट मसाला अब अगर आपको थोड़ा सा इसमें मसालेदार स्वाद भी पसंद है तो आप चाहें तो half teaspoon इसमें गरम मसाला powder भी डाल सकते हैं लेकिन मुझे इसमें गरम मसाला बिल्कुल नहीं पसंद है तो बस मैं इन ही मसालों को इन सब्जियों में अच्छे से मिला लूँगी और इस तरह से हमें इनको धिम्याज पर पकाना है अगर आपको किसी भी टाइम ये लगे कि मसाले जनले लगे हैं सब्जियां सही से नहीं पक रही हैं तो आप इसमें थोड़े से पानी के छीटे डाल कर इसको धकन से धक कर अच्छे से पका सकते हैं हमें बस इन सभी सब्जियों को इतना पकाना है कि ये सौफ्ट हो जाए लेकिन पूरी तरह से मेशी ना हो आप इस बात का जरूर ध्यान रखे तो यहाँ पर हमारी जो सब्जिया है वो अच्छे से खाने लायक पक चुकी है तो बस अब ये टाइम है इसमें पोहे डालने का तो जो पोहे में हमने निम्बू का रस और चीनी मिलाकर रखी है हलके हलके हातों से अब हम सारी चीजों को मिलाएंगे हमें इनको इस तरह से मिलाना है कि पोहे में इन सारी चीजों का अच्छा सा टेस्ट आ जाए और कलर चड़ जाए अच्छे से तो इस तरह से मिलाएंगे ताकि पोहे टूटेंगे भी नहीं और एकदम बढ़िया से खिले खिले पोहे बनेंगे पोहे को पकाने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है तो बस जैसे ही सारे चीज अच्छे से मिल जाए तुरंत ही हम गेस के आज को बंद कर देंगे और सर्व करने से पहले हम इसको दो मिले धकन से ढख कर ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि अपनी ही स्टीम के अंदर पोहे और अच्छे से पक जाएंगे और एकदम जब आप धकन खोलेंगे तब आपको पोहे कुछ-कुछ ऐसे देखने को मिलेंगे तो देखिए एकदम बढ़िया से खिले-खिले पोहे तयार है तो अब ये जो हमारे पोहे बने हैं इसमें स्वाद और सेहत दोनों ही भरपूर है तो बस अब देर के इस बात की जल्दी से हम ये गर्मा-गरम हमारे मिक्स वेजिटेबल पोहे को सर्व करेंगे इस तरह से ये हमारे गर्मा-गरम पोहे बनकर तयार है खाने के लिए जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी और चटपटे बने है तो आप भी इसे इस तरह से बनाएए, खाईए और सबको किलाएए, सबको ये बहुत पसंद आएंगे और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो, तो प्लीज इसे जरू लाइक करें, शेर करें और हमारे चैनल एटी हमिशास को प्लीज जरू से सब्सक्राइब करें तकि आगे भी आपको इसे तरह की रेसिपीज मिलती रहें और नए रेसिपी की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना बिलकुल न भूले हम नेक्स रेसिपी के साथ जल्दी मिलते हैं तिल देन, इंजोई दिस टेस्टी टेस्टी पोहें और थैंक्स पर वाचिंग एटेमिशास